प्रश्न जो है इसको आप एकदम हल्के में सॉल्व कर सकते हैं और एग्जाम में आएगा तो एकदम चुटकी बजाते हैं आप सॉल्व कर लीजिएगा। और ना सिर्फ बना लीजिएगा, आपको रिवीजन का भी जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं जल्दी से। पहले क्वेश्चन को एक बार पढ़ते हैं। देखिए, एक इंजीनियरिंग के विद्यार्थी रचेल से एक पतली एल्यूमीनियम शीट का प्रयोग करते हुए एक मॉडल बनाने को कहा गया। एल्यूमीनियम का बनाए या फिर इंजीनियरिंग छात्र बनाए या डॉक्टर छात्र बनाए, उससे हमको कोई लेना देना नहीं। मॉडल के बारे में चलिए जानते हैं कि मॉडल कैसा है। तो मॉडल के बारे में कहा गया कि एक बेलन के आकार का है। चलिए मान लिए बेलन के आकार का है, जिसके दोनों सिरों पर क्या है, दो शंकु जड़े हुए हैं, मतलब जड़ा हुआ है मतलब चिपका हुआ है दोनों सिरों पे। इस मॉडल का व्यास तीन सेंटीमीटर है, तो समझ गए इसका व्यास, इसके मदद से त्रिज्या ले लेंगे और हमें हल करने में सहायता मिलेगी। इसकी लंबाई बारह सेंटीमीटर, मतलब पूरा मॉडल का लंबाई बारह सेंटीमीटर है। चलिए हम एक मॉडल बनाते हैं बारह सेंटीमीटर का। तो पहली बात, जो भी मॉडल बनेगा उसका पूरा का पूरा ऊंचाई कितना रहेगा, बारह सेंटीमीटर। तो इसको पहले ही पैरामीटर ले लेते हैं, ये कितना है पूरा बारह सेंटीमीटर। हम लोग जो मॉडल बनाएंगे उसको खड़ा करके रखेंगे, चाहे तो बेलन को सुला भी सकते हैं, लेकिन हम लोग खड़ा करके रखेंगे। बात बराबर है, आप सुला भी दीजिएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो चलिए चलिए मान लेते हैं ये क्या है, बेलन है। चलिए ये बेलन हो गया, दो को शंकु जड़ दीजिए, ये ऊपर जड़ दिए और ये जड़ दिए नीचे, दोनों सिरों पे। और क्योंकि यहाँ पे त्रिकोणीय आकृति है तो इसको इस तरह से कर दीजिए ताकि हम त्रिज्या को दिखा सकें। तो पूरा का पूरा व्यास दिया हुआ है, तो व्यास का तो कोई काम होता नहीं है, तो त्रिज्या का होता है। व्यास दिया है तीन सेंटीमीटर, तो त्रिज्या कितना हो जाएगा इसका आधा, यानी वन पॉइंट फाइव। और ये भी ये भी उतना ही हो जाएगा। लिखना है तो अंदर में ही लिख दीजिए, नहीं तो नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। देखिए इस तरह से। और उसके बाद क्या कहा गया है, तो अगली बार प्रश्न को चलिए और पढ़ते हैं। उसके बाद कहा गया है इस मॉडल का व्यास तीन सेंटीमीटर है, इसकी लंबाई बारह सेंटीमीटर है, लिख दिए हैं ऑलरेडी। प्रत्येक शंकु की ऊंचाई दो सेंटीमीटर है, तो प्रत्येक शंकु का ऊंचाई क्या है, दो सेंटीमीटर। तो यहाँ देखिए ये कितना है, दो सेंटीमीटर, और यहाँ भी कितना हो जाएगा, दो सेंटीमीटर। तो कुल मिला के पूरा मॉडल कितना है, बारह सेंटीमीटर का है, जिसमें बेलन का लंब ऊंचाई कितना हो जाएगा, आठ सेंटीमीटर ही होगा, क्योंकि चार सेंटीमीटर तो दो दो का दो शंकु घेर लिया है। तो पूरा मॉडल भले ही बारह सेंटीमीटर है, लेकिन हकीकत यह है कि बेलन आठ सेंटीमीटर का है और दोनों शंकु जोड़ के चार सेंटीमीटर है। तो चलिए अब हम लोग इसको हल करते हैं। तो पहले प्रश्न को आगे पढ़ते हैं, इसमें क्या बोला गया है। तो रचेल द्वारा बनाए गए मॉडल के में अंतरिक्ष हवा का आयतन ज्ञात कीजिए, मतलब इसके अंदर हवा कितना जाएगा। और नीचे क्या दिखा है, या मान लीजिए कि मॉडल की आंतरिक और बाहरी विमाएँ लगभग बराबर हैं। चलिए उसको नहीं भी समझिएगा इस वर्ड को तो भी कोई दिक्कत <clears throat> नहीं है। तो चलिए हल करते हैं हम लोग। तो आयतन निकालना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दोनों शंकु का आयतन निकाल लेंगे, फिर बेलन का आयतन निकाल लेंगे और जोड़ देंगे। तो चलिए शंकु का आयतन बराबर, तो शंकु का आयतन का जो भी फॉर्मूला होता है, तो क्योंकि दो शंकु हैं तो हम लोग पहले ही क्या लिख देंगे, दो इंटू, और उसके बाद यहाँ पे पहले ही लिख दीजिए दोनों शंकु का आयतन। क्या लिखिएगा, दोनों शंकु का आयतन, एक ही बार कर दीजिए, क्या जरूरत है दो को निकालेंगे फिर पेज फालतू टाइम ज़्यादा जाएगा। तो दोनों शंकु का आयतन बराबर दो इंटू, और उसके बाद फॉर्मूला लिख दीजिए शंकु का आयतन एक बट्टा तीन, ये तो दो है, दो से क्यों गुना करें ये समझिए, क्योंकि दो शंकु है इसलिए दो से गुना कर रहे हैं। तो एक बटा तीन गुने पाई और उसके बाद आर स्क्वायर एस, तो आर की जगह पे क्या डालेंगे आर, तो आर कितना है वन पॉइंट फाइव है, दो बार लिखिए मतलब स्क्वायर है, और एच कितना दिया हुआ है दो सेंटीमीटर, खत्म। इससे हमारा क्या निकलेगा, शंकु का आयतन। प्रश्न में देखिए ध्यान दीजिए, जब तक अन्यथा ना कहा जाए पाई का मान बाईस बट्टा सात लीजिए। तो चलिए बाईस बट्टा सात लेते हैं, दो इंटू एक बट्टा तीन गुने बाईस बट्टा सात गुने, उसके बाद यहाँ पे पॉइंट ले लेते हैं। तो चलिए अगर मान लीजिए पॉइंट में नहीं लेना है तो इसको डायरेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि चलिए कोई बात नहीं पॉइंट में ही रखते हैं। वन पॉइंट फाइव इंटू, देखिए पॉइंट उड़ा दिए तो पंद्रह बटा दस हो गया, क्योंकि एक अक्षर के बाद पॉइंट था तो पॉइंट को गायब कर दिए तो एक जीरो यहाँ आ गया। फिर से वन पॉइंट फाइव को पंद्रह बना दिए तो एक जीरो नीचे आ गया, और गुने दो, इस तरह से कर दिए। दो ये इसलिए है क्योंकि ऊंचाई के लिए दो है। फॉर्मूला आप लिख सकते थे, उसके बाद ये प्रोसेस कर सकते थे, बात बराबर होता है। तो हम लोग जल्दी से कर लेते हैं, अब इसको काटा पीटी करते हैं। तो देखिए पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, ये दो ये दो खत्म, और उसके बाद ये दो इकाई दो और ग्यारह दूनी बाईस, ये तीन ये तीन आपस में ख़त्म, और उसके बाद अब कुछ रहा नहीं है तो चलिए अब इसको कर लेते हैं। तो ग्यारह दूनी बाईस, बाईस तिया छियासठ, और नीचे में क्या रह जाएगा, ये सात है तो इसको सात सेंटीमीटर इतना हो गया। अब चलिए बेलन का निकालते हैं, बेलन का आयतन, बेलन का आयतन निकालेंगे, इसमें भी बेलन का फॉर्मूला लगा देंगे पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पे लिख दीजिए पाई आर स्क्वायर एच. चलिए पाई की जगह पे बाईस बटा सात लिखेंगे और आर के जगह पे क्या लिखेंगे, जो बेलन का त्रिज्या है, तो इसका भी उतना ही हो जाएगा, तो तीन का आधा, इसको वन पॉइंट फाइव भी लिख सकते थे लेकिन क्या जरूरत है, डायरेक्ट बटा में ही लिखते हैं। तो तीन का आधा, क्योंकि ये पूरा कितना था तीन, तो इसका आधा, तो तीन का थ्री बटा टू का मतलब क्या होता है वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव लिखिए या तीन बटा दो लिखिए, बात बराबर है, तो कोई घबराना नहीं है, क्योंकि बाद में भी इसको क्या करना पड़ा, भिन्न में ही बदलना पड़ा, इसलिए पहले से ही इसको क्या किए, भिन्न में ही लिख दिए। कैलकुलेशन में आपको एकदम महारत हासिल रखना होगा। तो हो गया। उसके बाद एच देखिए, एच में सावधानी बरतिए, ये पूरा मॉडल का ऊंचाई दिया हुआ है बारह सेंटीमीटर, लेकिन चार सेंटीमीटर घटाना है क्योंकि शंकु हट जाएगा ना, शंकु को हटाइए तो चार सेंटीमीटर हट के कितना आ गया एच, एच हो गया आठ।
और क्योंकि बेलन एक ही है तो इसलिए इसको दो से गुना नहीं करना पड़ा एक्स्ट्रा। अब चलिए काट दीजिए इसको भी, दो एक दो, दो चौकी आठ, दो एक दो, दो दूनी चार हो गया। अब कुछ नहीं है। अब चलिए अब गुना कर देते हैं डायरेक्ट, तीन तिया नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह को बाईस से गुना कीजिए, अठारह को बाईस से, अठारह को बाईस से गुना करना है, आठ दूनी सोलह, छत्तीस और यहाँ भी छत्तीस, तो छः हो जाएगा, यहाँ छः तीन नौ और नीचे में सात, ठीक है। और अब चलिए अब पूरा आपका पूरा आकृति का आयतन निकालना है, तो तो मॉडल, आकृति नहीं मॉडल, मॉडल का आयतन बराबर छियासठ बटा सात प्लस थ्री हंड्रेड नाइन्टी सिक्स बटा सात, उसको सात से भाग कर दीजिए। तो चलिए सात से करते हैं, चलिए इसको सात से भाग करेंगे तो कट जाएगा और आ जाएगा कितना, छियासठ। तो छियासठ सेंटीमीटर क्यूब, सब जगह आयतन में इसमें भी डाल दीजिए, ठीक है, क्योंकि आयतन क्या आज सब जगह सेंटीमीटर लिखे हुए हैं डायग्राम में। देखिए इस तरह से, इस तरह से ये हल हो चुका है। और ये तो रफ था तो इसको हटा दीजिए, तो गुना किए थे। इस तरह से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और हमारा मेहनत अच्छा लगा आपको तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इसी तरह से अप्रोच एकदम कॉन्सेप्ट क्लियरिटी के साथ आपको सीखना है, पढ़ना है, तो इस चैनल के साथ जुड़े रहिए और वीडियो बहुत सारा है, देखते रहिए।